हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल SK टेक्निकर हम में जहां आज हम बात करने वाले हैं टोर्च के कनेक्शनों के बारे में वो भी हिंदी में चलिए शुरू परते हैं हमारा आज का वीडियो कि दोस्तों आप सब यह गर में किसान टोर्च अपके वास होता ही है आज हमारे पास यह किसान टोर्च है तो सोचा है कि आप तो इसके सारे कनेक्शनों के बारे में बता देए लिए तो इसके इंदर यह दो वायर होता है कि यह बैटरी के लगा हुआ हमारा स्टेप डाउन ट्रांसपार्मर 606 का जहीं दोस्तों आप समें देख पा रहे हुँ दो डायोड लगे हैं तीन रेजिस्सेंस लगे हैं और एक इंडिकेशन के लिए लेडी लगी है साथ ही इसके अंदर एक मैन लेडी है और छे ओउसलेरी लेडी लेडी है एक स्टेप डाउन ट्रांसपार्मर लगा हुआ है 606 का जो 230 वोल्ट वो 6 वोल्ट में कनवर्ट करता है तो के कनेक्शन समझने के लिए आपको इसका पहले डाइग्राम देखना होगा तो यह आप डाइग्राम देख सकते हैं इसक्रीन पर दिख रहा है इसमें सुरू करते हैं यहां से दो वायर आ रहे हैं मैन लाइन के हो जाएंगे स्टेप डाउन ट्रांस्पार्मर के इंपुट के अंदर इंपुट से तीन वायर बाहर आते हैं दो वायर वायर एक ब्लू है जो ब्लू वायर है वो पॉमन का है जीरो वोल्ट के लिए और जो दो वायर है वो है 6 वोल्ट के लिए जो दो ट्रांस्पार्मर होता है हमारा व को DC में convert नहीं करता है उसको DC में convert करने के लिए हमने यह यह पर दो डायोड लगा रखे हैं अब जो हमारा मेन LED है और जो इंडिकेशन का LED है वो क्या है लो वोल्टेज का है तो उसके लिए हम क्या करेंगे इसके अंदर है रेजिस्टेंज लगाएंगे जैसे हमारा मेन LED वाल्ब है चार वोल्ट का है जरके अमारा बेटरिय रोड़र थैंट युसके लिए हम जो LED है उसके सीरीज के अंदर प्रेजिस्टेंज लगा रोगेंगे जिससे वोल्टेज का प्रहले हैं इसी के साथ इसमें हमने एक स्विच लगा रखा है तो स्विच का एक-एक सीरा तो दोनों है LED में जाता है और एक सीरा उसमें बैटरी का लगा होता है जो और जो common का सीरा होता है वो direct LED में जुड़ा होता है तो इसके अंदर जो बैटरी उसमें प्रोब्लम आई है कि एक से काम नहीं करें जो में एलेडी है वो जल नहीं रही है तो उसके लिए क्या इसमें एक वायर्ट उटावा है जिसकों स्वोल्डर करेंगे सोल्डर वहमारा द्रम ओचुगा है यह था सोल्डर यह था फ्लक्स उर यह था सोल्डरी वायर्र इसके साहरे था इस को वायर को स्वोल्डर करते हैं तो फ्लक्स को जांपविन में स्वोल्डर करना वा पर रोटश लगाना है तकisesti कर दो हमारा जोने को अच्छी से हो जाए है अब देखते हैं यह काम कर रहा है नहीं कि देख सकते हैं आप यह ठीक स्वेड़ी काम कर रहा है तो इसको वापिस असेंबल करते हैं कर दिया है वापिस अब देखते हैं काम कर रहा है कि देख सकते हैं आप बिल्कुल काम कर रहा है